अनुपमा और प्रेम जब अनाथ आश्रम पहुंचेंगे तो उसे बच्चे वहां देखकर बहुत खुश हो जाएंगे, लेकिन राही को यह जानकर अफसोस होगा कि वहीं टूर गाइडों की अब डिमांड खत्म हो गई है। जब राही खिड़की के पास बैठकर काम कर रही होगी तब उसे पता चलेगा कि गंगवानी के आदमी आश्रम पर नजर रखे हुए हैं। अनुपमा जब आश्रम के मालिक से बात करेगी तो उसे पता चलेगा कि यहाँ पर राही के नाम से रह रही लड़की कोई और नहीं बल्कि उसकी बेटी छोटी है। वह दौड़कर उस कमरे में जाएगी तो पता चलेगा कि छोटी वहां से भाग गई है। उधर तोशु की चालाकी Anu ki Rasoi पर भारी पड़ेगी, क्योंकि न सिर्फ खाने का बेहिसाब ऑर्डर वापस आ जाएगा बल्कि जिन जगहों पर उन्होंने खाना भिजवाया होगा उन्होंने उस क्लाउड किचन के नाम पर एक नोटिस भी भिजवाया होगा। जब जानकी काकी तोशु को बताएगी कि उनकी होशियारी किचन पर भारी पड़ रही है तब वह नोटिस छीनते हुए कह देगा कि इस बारे में अनुपमा को बताने की जरूरत नहीं है, वह खुद सब हैंडल कर लेगा। जानकी काकी इस बार तोशु को आईना दिखा देगी और तब वह जानकी काकी समेत सभी को इज्जत करने लगेगा। इसी बीच जानकी काकी और किचन की सभी औरतें बगावत कर देगी और काम छोड़कर चली जाएंगी। अब तोशु की समझ में नहीं आ रहा है कि वो इस सिचुएशन को कैसे हैंडल करे। घर पहुंचने पर जब लीला और पाखी को वह सब बताएगा तो बात खुलते देर नहीं लगेगी कि सारी गलती तोशु की थी। लीला यह सोचकर और परेशान हो जाएगी कि शादी में भी उसने यही खाना भिजवा दिया है जिसे खाकर सबकी तबीयत खराब हो रही है। उधर अनुपमा की बेटी घाट पर अपनी मां की खूब बेइज्जती करेगी और उसके साथ जाने से इनकार करते हुए कहेगी कि आप मेरे लिए मर चुकी हैं। उधर अनुपमा और उसकी बेटी के बीच खींचातान चल रही होगी और उधर आश्रम में गंगवानी गुंडे को लेकर पहुंच जाएगा। वह व्यास को बताएगा कि सात दिन पहले की बजाय उसने आज ही आश्रम खाली कराने का फैसला किया है। व्यास उनके पैरों पर गिरेगा लेकिन बात नहीं बनेगी। वहीं तोशु उन मसालों को दुकान पर बेचने का फैसला करेगा जिसे लोगों ने रिजेक्ट कर दिया है, लेकिन लीला सही वक्त पर उसे रोक देगी। हालांकि तोशु उनकी एक नहीं सुनेगा। इस अपडेट पर आपका क्या कहना है कमेंट कर हमें जरूर बताएं। बॉलीवुड और एंटरटेनमेंट की खबरों के लिए देखते रहिए ABV एंटरटेनमेंट।